Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। My name is Anshuman and today we are going to see CSAT practice series for your attempt of civil service examination in 23 and 24. ठीक है, और इसमें हम लोग देखेंगे लेक्चर 21। इस सीरीज़ को अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता है इसमें हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और जो भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स आपको ज़रूरी है उसको हम लोग यहीं पर बता देते हैं कि आपको ज़्यादा परेशानी नहीं हो। और उसके बाद आप जब क्वेश्चन बनाते हैं तो बेसिकली वो आपका एप्लीकेशन भी जो है यहाँ पर हो जाता है। अब यहाँ जो है क्वेश्चंस हमने स्टार्ट किया था बिल्कुल बेसिक लेवल से, आपको पता है। फिर हमने कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जैसे परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन को भी देखा और हमने कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी सॉल्व किया। हमने अपना लेवल रेज किया अप टू कैट लेवल, आपको पता है कैट का लेवल के क्वेश्चंस को भी हमने सॉल्व किया। और ये भी हमने कहा कि सी सैट का लेवल जो है वो कहीं थोड़ा सा नीचे लाई करता है, तो आप अगर कैट के क्वेश्चंस या फिर सी सैट से थोड़े से ऊपर के लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करके जाते हैं तो आपको एग्जाम में प्रॉब्लम नहीं होगा और अगर कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चन भी आता है तो आप परेशान नहीं होंगे। ठीक है, अब देखिए काफ़ी कम समय बचा हुआ है। अगर जो भी लोग, अ, 2023 में अटेम्प्ट देने वाले हैं तो आपके पास काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है। अपने रिसोर्सेज को कंसोलिडेट करिए, अ, जीएस में एंड इवन इन सी सैट। अगर आप सी सैट में सिर्फ यही सीरीज़ फॉलो कर रहे हैं तो अभी आप लास्ट मोमेंट में कोई नया चीज़ नहीं देखें, कोई नया चैनल नहीं देखें, कोई नया, अ, बुक भी आप नहीं पढ़ें। आप जिस भी सोर्स से प्रैक्टिस कर रहे हैं उसी सोर्स से प्रैक्टिस करें। और आप, अ, जीएस में आपको पता है लेटर ऑन जब लास्ट के आपके, अ, 2 मंथ्स बचेंगे तो समय काफ़ी ज़्यादा लोड रह जाता है, तो इसी कारण आपको सी सैट को अभी थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देना है। लेटर ऑन आप क्या करेंगे, जब एग्जाम नज़दीक आएगा तो सिर्फ आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। हर दिन एक टॉपिक का क्वेश्चन आप सॉल्व करिए, परसेंटेज का करिए, एक दिन प्रॉफिट लॉस का करिए, एक दिन एवरेज का करिए। इस तरह से अगर आप प्लान करेंगे तो एग्जाम के पहले आप काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस देखे रहे होंगे और वहाँ पर आपको दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो चलिए करते हैं स्टार्ट सीरीज़ जो है इस आज का जो लेक्चर है इसमें ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट नहीं करना है। क्वेश्चंस आपको स्क्रीन पे दिखेंगे, आप अपने साथ एक पेन एंड पेपर लेके बैठे हैं आपने, और क्वेश्चन जो आपको स्क्रीन पे दिखता है वीडियो को पॉज करिए, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए और फिर जो है आप इसका आंसर सही देखिए and then see the solution. ठीक है, तो चलिए करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर एक क्वेश्चन है, this is a question of age या एवरेज का आप बोल सकते हैं, एवरेज एज पर क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन काफ़ी ईजी है, तो आपको क्या करना है कि इसको पहले अटेम्प्ट करिए, ठीक है, और इस ये वाला क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए क्योंकि इससे बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन हमने एवरेज में ऑलरेडी हमारे चैनल पे ही सॉल्व किया हुआ है। अगर आप नहीं देखें तो आप जाके देख सकते हैं। तो ये सारा क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए। If out of 10 selected students for an examination, 3 were 20 years of age, four, four of 21 and 3 of 22 years, ठीक है। The average age of the group is, यहाँ पर क्या है कि एक ग्रुप है जिसमें 10 बच्चे हैं, ठीक है, एक दस टेन, सैम्पल अगर आप बोलेंगे सैम्पल स्ट्रेंथ जो है वो 10 का है। यहाँ पर क्या है कि 3 बच्चे जो हैं उनका एज 20 इयर्स है, ठीक है, और 4 बच्चे ऐसे हैं जिनका एज 21 है और 3 बच्चे ऐसे हैं जिनका एज 22 है। तो आपको पता है हम लोग ओवरऑल किसी भी सैम्पल का एवरेज कैसे निकालते हैं किसी भी, जैसे यहाँ पर एज की बात हो रही है तो हम लोग एवरेज कैसे निकालेंगे, तो आपको पता है इन जितने भी बच्चे हैं अगर इनके एज का मुझे सम मिल जाए तो, और इस सैम्पल स्ट्रेंथ मुझे पता है टेन, तो एवरेज क्या होता है, average is equal to sum divided by sample का जो स्ट्रेंथ है, जैसे यहाँ पर टेन। तो अब सम ऑफ एजेस हम लोग कैसे निकालेंगे, बहुत आसान है। बोला गया है कि तीन बच्चे का एज जो है that is twenty years, तो तीन बच्चे का एज ट्वेंटी ईयर्स है यानी कितना होगा, थ्री इंटू ट्वेंटी इनके सम हो गया इन तीनों का। उसके बाद ये चार जो है वो इक्कीस ईयर के हैं तो यानी फोर इंटू ट्वेंटी वन हो गया, और ये कितना हो गया थ्री इंटू ट्वेंटी टू। तो हम मुझे इस तरह से क्या पता चला कि दस सौ बच्चों का जो है एज का सम पता चल गया। ये सम को बस आपको किसे डिवाइड करना है, टेन से, तो आपको ओवरऑल एवरेज एज पता चल जाएगा। ठीक है, तो ये कितना हो गया आपका sixty, sixty plus eighty four and this is sixty six divided by ten. ठीक है, अगर आप यहाँ पे करते हैं तो कितना हो जाएगा, sixty and sixty six is one twenty six, one twenty six and one thirty यानी टू टेन आ जाएगा। Two ten divided by ten that is twenty one years age. तो यानी आपका सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन टू। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। A man can row six kilometre per hour in still water. It takes him twice as long to row up as to row down the river. Find the rate of the stream. अब ये देखिए क्वेश्चन आपको अगर आप देखेंगे सी सैट ट्वेंटी वन में या ट्वेंटी टू में ऐसे ही अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम पर बेस्ड क्वेश्चन आया था, शायद ये वही क्वेश्चन है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, पहले वीडियो को पॉज करिए और इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, इसमें अगर आपको बेसिक कंसेप्ट पता है अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम का तो आप इस क्वेश्चन को बना सकते हैं। यहाँ पर क्या है कि एक पर्सन है, उसका स्टिल वाटर में, मतलब जब स्ट्रीम फ्लो नहीं कर रहा है उसमें उसका जो स्पीड है that is six kilometre per hour. ठीक है, उसका स्पीड जो है that is six kilometre per hour. इसका मतलब क्या हुआ, मतलब अगर स्ट्रीम का इन्फ्लुएंस नहीं रहे तो इसका वेलोसिटी जो है वो सिक्स किलोमीटर पर आवर रहता है। ठीक है, इसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं आपको पता है, यू से। अब होता क्या है कि जैसे मानिए कि स्ट्रीम इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है और आप जो है वो इस डायरेक्शन में ही जा रहे हैं, अगर आप स्ट्रीम के अलोंग ही मूव कर रहे हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं डाउन स्ट्रीम मूवमेंट, मतलब स्ट्रीम के अलोंग मूव कर रहे हैं। अब स्ट्रीम का वेलोसिटी अगर v है और आपका u है तो डाउन स्ट्रीम में आपका वेलोसिटी कितना हो जाता है, u प्लस we. ठीक है, यही अगर आप ऐसा है, अगर स्ट्रीम इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है और आप उसके ऑपोजिट में मूव कर रहे हैं तो उस केस में आप क्या होते हैं, आप अपस्ट्रीम मूव करते हैं, तो आपका जैसे वेलोसिटी इस डायरेक्शन में u है और स्ट्रीम का वेलोसिटी इस डायरेक्शन में v है, तो आपका नेट इफेक्टिव वेलोसिटी इस साइड कितना हो जाता है, u माइनस we. बस यही कंसेप्ट है अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम का। अब यहाँ पर क्या है कि जो बोल रहा है कि आपको it takes him twice as long to row up as to row down the river. ठीक है, अब twice as long to row up, up मतलब अपस्ट्रीम में, अपस्ट्रीम में उसका जो है मान के चलिए इन लोग डिस्टेंस डी डी कवर कर रहा है, हम लोग डी ले लेते हैं, तो डी के अगर आपका डिस्टेंस डी कवर कर रहा है अपस्ट्रीम में यू माइनस वी वेलोसिटी से, तो टाइम कितना लगेगा, d by u minus v. ठीक है, और ये किसके है, ये ट्वाइस है अगर जो अपस्ट्रीम में जो, जो डाउनस्ट्रीम में टाइम लगता है, तो डाउनस्ट्रीम में कितना लग रहा है, डिस्टेंस डी ही कवर कर रहा है और कितने स्पीड से, यू प्लस वी, तो बस कर दिए d by u plus v. तो आप इसको करेंगे तो डी डी कैंसिल हो गया, तो आप ऐसे लिखते हैं u plus v is equal to two u minus two v.
तो u is equal to आ गया थ्री वी. अब आपको देखिए क्या है, आपके पास आपको ऑलरेडी दे रखा है कि मैन का कितना है सिक्स किलोमीटर पर आवर, यू जो है u is six kilometre per hour, तो उस केस में v कितना हो जाएगा, v जो हो जाएगा six by three that is two kilometre per hour. तो आपसे यही पूछ रहा है कि find the rate of the stream, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल था और इसी तरह के क्वेश्चन आपको सीसैट में भी पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं next question. The population of a village was 9800 in a year. With the increase of population males by 8% and that of females by 5%, the population of the village became 10458। ठीक है, यहाँ पर क्या है कि एक विलेज का बता रहा है कि कुछ पॉपुलेशन पहले था 9800 था, बाद में मेल का पॉपुलेशन अगर हम लोग 8% से बढ़ाएँ और फीमेल का पॉपुलेशन हम लोग 5% से बढ़ाएँ तो वहाँ का पॉपुलेशन जो है वो 10458 हो जाता है। ठीक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए अगर हम लोग मानिए कि स्टार्टिंग में 9800 है तो हम लोग क्या करते हैं कि मेल का पॉपुलेशन को एम मान लेते हैं और फीमेल को एफ मान लेते हैं। आपको दो इक्वेशन निकल मिलेगा और मेल और फीमेल आप सॉल्व कर लेंगे तो आपको आंसर आ जाएगा। तो स्टार्टिंग में क्या है, male plus female is equal to 9800। ठीक है, उसके बाद अगर आप इसको 8% से इंक्रीज करते हैं किसको, मेल पॉपुलेशन को। देखिए यहाँ पर क्या है, हमने ऑलरेडी जब परसेंटेज में क्वेश्चन हमने सॉल्व किया है तो मैक्सिमम टाइम हम लोग क्या करते हैं, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। तो आप 8% और 5% को भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। 8% को आप कैसे सोचेंगे फ्रैक्शन में, 4% का कितना होता है आपका 1/25, तो 8% का कितना हो जाएगा 2/25। अगर आप इंक्रीज कर रहे हैं तो कितना हो जाएगा 1 प्लस 2/25 यानी 27/25, यानी आप ऐसे लिख सकते हैं 27/25 मेल। और फीमेल के केस में कितना है आपका 5% इंक्रीज है, तो 5% के करस्पॉन्डिंग फ्रैक्शन कितना होता है 1/20, इंक्रीज हो रहा है तो कितना हो जाएगा 1 प्लस 1/20। तो हम लोग वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत सिंपल है। अगर आप डायरेक्टली जो है अगर इसको डेसिमल में कंसिडर कर लें, क्योंकि कैलकुलेशन को ज़्यादा बड़ा नहीं है तो फ्रैक्शंस में हमें जाने का जरूरत नहीं है, हम लोग ईजिली सॉल्व कर लेंगे। अगर मेल का 8% से आप इंक्रीज कर रहे हैं तो मतलब कितना हो गया 1.08 हो जाएगा मेल, 1.08 टाइम्स मेल हो जाएगा, और फीमेल कितना हो जाएगा 1.05 टाइम्स फीमेल, और ये कितने के बराबर है आपका पॉपुलेशन 10458। अब आपको देखिए चाहिए क्या, आपको चाहिए मेल का पॉपुलेशन, तो आप क्या करिए फीमेल वाले जो है उसको हम लोग अगर कैंसिल आउट कर देते हैं तो हमें डायरेक्टली मेल का पॉपुलेशन मिल जाएगा। तो आप देखिए फीमेल का कोफिशिएंट है यहाँ पे 1.05, तो आप क्या करिए इक्वेशन 1 को 1.05 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इसको अगर हम लोग 1.05 से मल्टीप्लाई करते हैं तो नीचे हम लोग इसके नीचे लिख देते हैं 1.05 M and one point zero five female is equal to ninety eight hundred into one point zero five. ठीक है, अब इसको कैंसिल आउट करिए तो ये तो कैंसिल आउट हो गया, ये ये अगर आप करेंगे तो कितना हो जाएगा zero point zero three M is equal to one zero four five eight minus ninety eight hundred into one point zero five. Calculation को जितना मिनिमाइज करिए उतना ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो यहाँ पर m is equal to हम लोग क्या लिख सकते हैं one zero four five eight minus ninety eight hundred into one point zero five, और इसको भी डिवाइड कर दीजिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री से, इसको भी डिवाइड कर दीजिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री से।
तो करते हैं तो कितना होगा देखिए, इंटू हंड्रेड हो गया और ये हो गया थ्री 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 ज़ा नाइन और कैरी वन फोर्टीन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, कैरी ओवर टू ट्वेंटी फोर, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, कैरी ओवर वन यानी थ्री फोर एट सिक्स। और यहाँ पर अगर आपका आ गया देखिए इस डेसिमल को हम लोग कैंसिल आउट कर दें तो थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थर्टी फाइव, और नाइन्टी एट इंटू थर्टी फाइव करते हैं तो कितना होता है जल्दी से बताइए। फाइव एट ज़ा फोर्टी फोर, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी नाइन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, टू नाइन थ्री ज़ा twenty seven, this is twenty nine, zero nine four thirteen, आपका हो गया जो यहाँ पे fourteen and three four three zero, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो गया आपका three four eight six double zero में हम लोग थ्री फोर थ्री हो जाएगा आपका ट्रिपल ज़ीरो। इसको बस आप सॉल्व करिए, आंसर आ जाएगा zero zero six and this is five six double zero. तो कौन सा ऑप्शन हो गया आपका ऑप्शन थ्री, ठीक है। तो आपका इनिशियली जो है मेल का पॉपुलेशन कितना था fifty six hundred out of ninety eight hundred, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना है, बिल्कुल जो इजी क्वेश्चन है उसमें कम टाइम वेस्ट करना है और जो जिसमें कंसेप्ट लगेगा, जिसमें कुछ डिफरेंट आपको बताने का जरूरत पड़ेगा उसको हम लोग डेफिनेटली बता देंगे। What is the sum of all two digit numbers that give a remainder of three when they are divided by seven, ठीक है। यहाँ पर क्या है, आपसे पूछा जा रहा है कि वैसे टू डिजिट नंबर्स बताइए जिसको हम लोग सेवन से डिवाइड करते हैं तो हमें रिमाइंडर थ्री मिलता है, ठीक है, और टू डिजिट की बात हो रही है, ठीक है। और वैसे टू डिजिट नंबर का अगर हम लोग सम निकालेंगे तो कितना सम आएगा, यानी आप ऐसा समझिए कि वो नंबर का फॉर्मेट कैसा होगा, सेवन एन प्लस थ्री। अब एन का वैल्यू हम लोग क्या पुट करते हैं, मिनिमम जो टू डिजिट नंबर जो कि सेवन से डिवाइड होने पर थ्री रिमाइंडर देता है वो कौन सा बताइए। अगर एन वैल्यू पुट वन पुट करिए तो आपका आ जाएगा टेन, यानी टेन ऐसा मिनिमम नंबर है जिसको अगर आप सेवन से डिवाइड करेंगे, मिनिमम टू डिजिट नंबर है जिसको हम लोग सेवन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर हमें थ्री मिलेगा। अब हाईएस्ट नंबर कौन सा होगा नाइन्टीज़ में बताइए, सेवन का मल्टीपल कौन सा है। अगर आप देखेंगे नाइन्टी, नाइन्टी वन, यानी नाइन्टी वन जो है आपका सेवन से डिविजिबल होता है, तो उसमें हम लोग थ्री ऐड कर देंगे तो यानी last number two digit number कौन होगा, नाइन्टी फोर, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे टेन, टेन के बाद आपका सेवनटीन, तो एक एपी बन जाएगा अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, और इसमें जो कॉमन डिफरेंस है दैट इज ऑफ सेवन। अब आपको पता है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में हम लोग को अगर सम निकालना हो, एस एन जिसको बोलते हैं एस एन, तो आपको क्या है, आपको अगर नंबर ऑफ टर्म्स पता है जिसको हम लोग एन बोलते हैं, तो number of terms n divided by two into क्या हो जाता है, first term plus last term, ठीक है। ये बस आपको जो है अगर आप इसको करेंगे तो आपको पूरे एपी का सम मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको टर्म्स भी पता है, देखिए सेवन जो है टेन करस्पॉन्डिंग कितना है, एन इक्वल टू वन का है, और ये सेवेंटी फोर जो है ये करस्पॉन्डिंग किसके हो जाएगा, एन इक्वल टू थर्टीन, यानी आपका टोटल टर्म्स कितना है थर्टीन। तो आपको टर्म्स पता चल गया। हम लोग लिखते हैं थर्टीन बाई टू, और फर्स्ट टर्म कितना है आपका टेन है, लास्ट टर्म कितना है नाइन्टी फोर है, बस जोड़ दीजिए तो वन ज़ीरो फोर यानी हो जाएगा ये fifty two times fifty two into thirteen हो गया, तो फिफ्टी टू इंटू थर्टीन करते हैं तो कितना हो जाएगा सिक्स एंड फाइव थ्री ज़ा fifteen, one two and one five, तो सिक्स, यानी आपका आ जाएगा सिक्स सेवेंटी सिक्स। तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया? ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगेन देखिए ये क्वेश्चन भी जो है काफ़ी ज़्यादा आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा, लेकिन है बहुत आसान, ठीक है। घबराने का नहीं है क्वेश्चन ऐसा, अगर एक्सप्रेशन आप एग्जाम में देखें तो घबराने का नहीं है, बिल्कुल आप धीरे धीरे चलें, स्टेप वाइज चलें, चीज़ों को समझें तो आपसे क्वेश्चन बन जाएगा। The right most non zero digit of the number thirty raise to the power two seven two zero is, आपको बताना है जो right most non zero digit हो। अब ये पहले right most non zero digit क्या है इसको हम लोग अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे एक आपने अगर CSAT 2022 वाला प्लेलिस्ट देखा होगा तो उसमें हमारा फर्स्ट लेक्चर जो था वो था ट्रेलिंग जीरो पर बेस्ड। अब ट्रेलिंग जीरो क्या होता है, एक नंबर मैं आपको एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूँ। Six five three four triple zero one, ये एक नंबर है, ठीक है, एक नंबर है। तो आप बताइए इसमें ट्रेलिंग जीरोस कितने हैं? इसमें एक भी ट्रेलिंग जीरो नहीं है। क्यों? क्योंकि आपका लास्ट डिजिट जो है वो जीरो नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर अगर लास्ट डिजिट आपका जीरो नहीं है तो उसके पहले हम लोग कुछ भी लिखे तो वो उसको ट्रेलिंग जीरोस हम लोग नहीं बोलते हैं। लेकिन आपको एक दूसरा एग्जाम्पल बोलते हैं, five six five three four triple zero, ये एक नंबर है। तो इस अगर इस एक्सप्रेशन में बोलेंगे कि आपका ट्रेलिंग जीरो कितना है तो ये हो गया आपका लास्ट का तीन ट्रेलिंग जीरो, क्योंकि यहाँ पर सब जो है वो जीरो है और एक साथ ही है, ठीक है, इसके बीच में कोई डिजिट नहीं है। अगर एक भी नॉन जीरो डिजिट आ गया तो लास्ट में जितना जीरो है बस वही आपका ट्रेलिंग जीरो रह जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इस नंबर को आप कैसे लिख सकते हैं, five six five three four into लिख सकते हैं आप थाउजेंड या ten to the power three लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपको अगर इस नंबर में बोलेंगे कि लास्ट नॉन जीरो डिजिट आपका कौन सा है, right most non zero digit, तो वो कौन सा है, फोर, ठीक है। यही चीज आपको इस एक्सप्रेशन में डिटरमाइन करना है, thirty raise to the power two seven two zero. अब आप इसको कैसे अरेंज करेंगे, बहुत सिंपल है। थर्टी को आप कैसे लिख सकते हैं, थ्री इंटू टेन लिख सकते हैं, raise to the power two seven two zero. तो ये आपका क्या बन जाएगा, three raise to the power two seven two zero and into ten raise to the power two seven two zero. तो अब देखिए ये जो टेन है, ten raise to the power two seven two zero, ये तो डेफिनेटली उसका ट्रेलिंग जीरो हो गया, यानी आपके पास लास्ट में कितने जीरोज होंगे, टू सेवन टू जीरो, ठीक है। अब यहां पर देखिए ये जो है, ये जो आपका three raise to the power two seven two zero है, ये जो भी एक्सप्रेशन निकल के आएगा, बहुत बड़ा सा नंबर आएगा ये, ठीक है। तो इसके जो, जो भी नंबर निकल के आएगा उसके जो यूनिट्स प्लेस पर जो नंबर होगा वही आपका सबसे मोस्ट, मतलब right most non zero digit होगा। तो अब ये कैसे आप डिटरमाइन करेंगे, तो ये क्वेश्चन बन गया डिटरमाइनिंग दी आपका यूनिट्स प्लेस पर कौन सा डिजिट है। तो आप देखिए three raise to the power two seven two zero है, तो आपको पता है हमने यूनिट्स प्लेस में बहुत बार पढ़ा है कि यूनिट्स प्लेस में जितने भी डिजिट्स हैं वो एक तरह का साइक्लिसिटी शो करते हैं। जैसे अगर आप थ्री, थ्री का केस लें, three raise to the power one करते हैं तो आपके यूनिट्स प्लेस पर क्या आता है, थ्री। अगर थ्री स्क्वायर करते हैं तो कितना आता है, नाइन, यूनिट्स प्लेस पर नाइन। क्यूब करते हैं तो आपका कितना आता है, ट्वेंटी सेवन, लेकिन यूनिट्स प्लेस पर आपका क्या आता है, सेवन।
अगर आप three raise to power four करते हैं तो कितना आता है 81, आपका जो है यूनिट स्पेस पर क्या आता है 1। अगर आप फिर करेंगे three raise to the power five तो आपका कितना आएगा 243, तो अगेन यूनिट स्पेस पर आपका 3 आ गया। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर 1 2 3 4, यानी आपका इस तरह का साइक्लिसिटी चल रहा है। तो साइक्लिसिटी कितने का चल रहा है आपका 4, ठीक है, यानी हर चौथा मतलब चौथे टर्म के बाद जो है आपका सेम टर्म रिपीट हो रहा है। तो इस तरह का चीज़ हमने पढ़ा है, रिपीटेशन जब आपको पता चल जाए तो आपको कितना भी बड़ा हम चीज़ देते तो आप बता पाएंगे कि उसके लास्ट में कौन सा चीज़ होगा। जैसे यहाँ पर three raise to the power अगर 2720 है और इसको हम लोग साइक्लिसिटी 4 से अगर डिवाइड करते हैं, अभी हमें नहीं पता है कि डिवाइड करके हमें क्या आएगा। अगर मेरा रिमाइंडर 1 आता है तो डेफिनेटली जो होगा सीरीज का कौन सा टर्म होगा, पहला वाला टर्म होगा, यानी जो भी नंबर इसे निकल के आएगा उसके यूनिट स्पेस पर 3 होगा। अगर इसको 4 से डिवाइड करते हैं मेरा रिमाइंडर 2 आता है तो उस केस में इस जो भी नंबर निकल के आएगा उसके यूनिट स्पेस पर 9 होगा। अगर इसको डिवाइड करते हैं मेरा रिमाइंडर 3 आता है तो जो भी इसका जो भी एक्सप्रेशन निकल के आएगा उसके यूनिट स्पेस पर 7 होगा। और अगर मेरा डिवाइड करके रिमाइंडर 0 आता है तो डेफिनेटली वो फोर्थ टर्म होगा सीरीज का, यानी मेरा जो है वहां पर क्या होगा आपका यूनिट स्पेस पर जो होगा वो 1 होगा, ठीक है। चलिए बस वही करते हैं। तो हमें पता चला गया कि साइक्लिसिटी 4 है, तो 2720 को अगर आप 4 से डिवाइड करते हैं तो डेफिनेटली ये 4 से डिविजिबल है, क्योंकि लास्ट 2 डिजिट जो है आपका 4 से डिविजिबल है, तो ये पूरा नंबर 4 से डिविजिबल होता है। Again this is a concept of divisibility. ये सब सारी चीज़ आपको छोटा मोटी चीज़ जो है आपको अप्लाई करके, आप ऐसा जरूरी नहीं कि 2720 को डिवाइड करिए, लास्ट 2 डिजिट अगर आपने देख लिया अगर वो 4 से डिविजिबल है तो पूरा नंबर 4 से डिविजिबल होता है, ये आपको पता है। और 8 के केस में क्या होता है, लास्ट 3 डिजिट अगर आप चेक करें और अगर वो 8 से डिविजिबल है तो पूरा नंबर जो है वो एट, 8 से डिविजिबल होगा। अब यहाँ पर देखते हैं 2720 is divisible by 4, यानी रिमाइंडर जो है वो आपका 0 है, यानी सीरीज का कौन सा टर्म होगा आपका फोर्थ टर्म। फोर्थ टर्म यानी, यानी अगर आप 3 रेज टू the power 2720 करते हैं तो एक बहुत बड़ा सा नंबर आएगा, लेकिन यूनिट्स प्लेस पर आपका क्या होगा 1, ठीक है। तो अब जो यूनिट्स प्लेस पर 1 होगा डेफिनेटली आपका राइट मोस्ट जो है वो आपका नॉन जीरो डिजिट वही बन जाएगा, क्योंकि उसके बाद तो आपके पास सिर्फ ट्रेलिंग ही जीरोस है, ठीक है। तो यानी आपका सही ऑप्शन कौन सा हो गया, option A. Again this is a question of number system, लेकिन कुछ बेसिक एप्लीकेशन है, जैसे यूनिट प्लेस का आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए, ट्रेलिंग जीरोस का क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। जैसे हमने ट्रेलिंग जीरो पे भी बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व किया है कि फोर्टी फैक्टोरियल, जैसे एक एग्जांपल है, आप कमेंट सेक्शन में बताएं अगर आपका कंसेप्ट रिवाइज है तो बताइए 45 फैक्टोरियल में ट्रेलिंग जीरोस कितने होंगे, ठीक है। तो ये आपके लिए है, आप इसको कमेंट सेक्शन में पोस्ट करते हैं। जिनको भी ट्रेलिंग जीरो का कंसेप्ट पता है वो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। जिनको नहीं पता है डेफिनेटली आप जो है हमारे CSAT 2022 वाला भी जो हमारा प्लेलिस्ट है उसमें भी कुछ लेक्चर्स हैं इंपॉर्टेंट जिसको आप देख सकते हैं और आपका वहाँ से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक थैंक यू।